अगर सुबह की भागदौड़ में आपके पास बिल्कुल भी समय नहीं है तो आप यह इजी सा नाश्ता ट्राई कर सकते हैं दोस्तों, जो कि पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। तो नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से मेरी रेसिपी में। तो चलिएगा दोस्तों, आज हम यहाँ पर ऐसा ही एक टेस्टी सा हेल्दी सा नाश्ता बनाने वाले हैं, जो बहुत ही कम समय में बनकर तैयार हो जाता है और इसे बनाने में कोई झंझट भी नहीं होता। तो इजी रेसिपी शुरू करते हैं बनाना। तो देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे मैंने एक कटोरी बेसन लिया है। आप एक कप भी बेसन ले सकते हैं। और इसमें मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ एक चम्मच सूजी। और इसके बाद एक चम्मच बारीक कट किया हुआ हरा मिर्च और एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कट किया हुआ और इतना ही बड़ा टमाटर इसमें ऐड किया है। तो सारी चीज़ों को बारीक कट करके ऐड किया है। यहाँ पे मसाले ऐड कर लेते हैं इसमें। आधा चम्मच से कम लाल मिर्च पाउडर, नमक लेंगे हम यहाँ पर स्वाद अनुसार। और ये देखिएगा, एक चम्मच इसमें हमने चाट मसाला ऐड किया है। तो बस दोस्तों, अब हमें इसका एक बैटर यहाँ पर तैयार करना है। तो देखिएगा, ये जब हम यहाँ पे तैयार करेंगे तो आपको थोड़ा थोड़ा पानी करके ही इसको बनाना होगा। तो क्योंकि इसमें अगर आपने ज़्यादा पानी ऐड कर दिया तो फिर हमारा नाश्ता बन नहीं पाएगा। तो इसीलिए थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके आप इसका बैटर बनाइएगा और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। तो ये देखिएगा दोस्तों, ऐसा ही बैटर आपको भी तैयार कर लेना है। बस तो अब यह बनकर तैयार है, क्योंकि हमने पतला बैटर बनाया है ना तो इसीलिए इसमें जो हमने सूजी डाली हुई थी, सूजी हमने बहुत कम डाली थी और इतने टाइम में वह भी फूल गई होगी। तो चलिएगा देखिएगा यहाँ पे हम लेंगे ब्रेड। तो इसको हम ब्रेड से ही बनाकर तैयार करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप ब्रेड लीजिएगा एक और उसको हम इस बैटर में रखेंगे। तो देखिएगा इस पे हमें बेसन को लगाना है और ये जो हमने इसमें सब्ज़ियाँ डाली हैं यह भी। तो देखिएगा इस तरीके से जो ब्रेड है वो बैटर में डूब जाना चाहिए, अच्छे से सब्ज़ियाँ भी लग जानी चाहिए। और जब आप इसको बनाएँ तभी आप तवे को भी गैस पे रख दीजिएगा ताकि वह गर्म हो जाए। तो देखिएगा पहले ही मैंने तवे को गैस पे रख दिया था और आप बड़ी सावधानी के साथ इसको तवे पे डालिएगा। तो बस अगर आपको लगता है कोई जगह छूट गई है तो आप उस पर दोबारा से सब्जियों को लगा सकते हैं दोस्तों। तो ये देखिएगा, एक तरीका यह भी है, आप ब्रेड पर पहले बैटर लगाइएगा एक तरफ, उसको इस तरीके से रख दीजिएगा। और अब हम इसके ऊपर देखिए ऐसे बैटर को फैला देंगे। तो दोस्तों यह वाला तरीका भी आसान है ब्रेड को तवे पर डालने के लिए। तो ये देखिएगा मैंने यहाँ पे ब्रेड जो थे सारे वो इस तरीके से डाल दिए हैं और अब हम इनको पलटेंगे। तो बड़ी सावधानी के साथ पलटिएगा इस तरीके से। और सारी ब्रेड को पलटने के बाद इन पर हल्का हल्का ऑयल लगा देंगे ताकि यह और अच्छे तरीके से सिक जाए।
तो दोस्तों, नाश्ता बहुत इजी है और जब हम इन्हें खाते हैं ना तो एकदम ब्रेड पकौड़ा जैसे लगते हैं, लेकिन ऑयली नहीं होते क्योंकि हम इन्हें डीप फ्राई नहीं करते हैं, इस तरीके से इनको सेक लेते हैं। तो ये लीजिएगा दोस्तों, नाश्ता तो यहाँ पर बनकर तैयार हो गया है और इजी तरीके से भी तैयार हो गया है। तो चलिएगा अब हम इनको यहाँ पे सर्व कर लेते हैं। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं तो इस बैटर में आप और भी ज़्यादा सब्जियों को ऐड कर सकते हैं, जैसे कि गाजर, पत्ता गोभी, जो भी सब्ज़ी आपको पसंद है खाने में वह आप इसमें ऐड कीजिएगा। और अगर आप इसको और तीखा बनाना चाहते हैं तो और मसाले भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन बच्चों के लिए यह नाश्ता परफेक्ट है बनकर, आप इसको लंच में भी पैक कर सकते हैं। तो ये लीजिएगा दोस्तों, इजी रेसिपी बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा दोस्तों। और चलिए अब हम मिलते हैं एक और नई रेसिपी में, एक और नई वीडियो में। तो तब तक के लिए बाय दोस्तों।